नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का adda247 में। गाइज आज हमारे इस आखिरी तेरह दिन की All India Live Test में मॉक थ्री है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जब ये मॉक आपका स्टार्ट किया गया था, ये सीरीज जब स्टार्ट की गई थी, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर हम लोगों ने ये मान करके इस सीरीज को स्टार्ट किया था कि हम लोग हर दिन, इवन रविवार को भी हम लोगों ने सेशन लिया। डे टू था रविवार वाले दिन, मुझे अच्छी तरीके से याद है, क्योंकि फिर हमने स्टार्टिंग तो करी थी सैटरडे को, अब संडे में मान लो वहां पर गैप करते तो आपका नुकसान होता। सो गाइज वहां पर क्या किया गया, हम लोगों ने चीजों को ना देखते हुए क्या किया, स्टार्ट कर दिया सेशन की नहीं यार संडे में भी हम लोग यहां पर सेशन लेंगे, ठीक है ना। ताबड़तोड़ सेशन हुआ, मजा बहुत आया। चलिए गाइस यहाँ पर आज भी काफी अच्छा उत्साह देखने को मिले, ऐसी मैं ईश्वर से कृपा करता हूं। और पीछे जो हमारे मिल्खा सिंह जो भाग रहे हैं ना, बस इन्हीं को फॉलो करना है। खून में तेरी मिट्टी, मिट्टी में तेरा खून। हाँ चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। और जितने लोग भी यहाँ पर नए जुड़े हैं एक बार फटाफट सब्सक्राइब करेंगे adda247 यूट्यूब चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करेंगे ताकि सारे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस मिल सकें। मेरी एक क्लास यूट्यूब में मॉर्निंग में इलेवन ए एम होती है और दूसरी ये वाली टेन पी एम डेली होती है, रोजाना होती है मेरे भाई, ठीक है ना। तो कल इलेवन ए एम का लग चुका है, जाकर वहां पर सेशन रिमाइंडर लगा लीजिएगा कि भैया क्लास हमको जानी है, ठीक है ना। कई बार लोग कहते हैं सर हमको नोटिफिकेशन नहीं मिलता, तो भाई आप सभी के लिए बढ़िया यहाँ पर यह है कि आप टेंशन मत लिया करो, आप जाके रिमाइंडर सेट कर लिया करो, अपने आप रिमाइंडर आपको बता देगा। बेशक रास्ते बदलो, बहुत अच्छे शब्द हैं और ये लाइफ में बड़ा इंस्पायर करते हैं हमको। कह रहा है बेशक रास्ते बदलो पर लक्ष्य नहीं। कई बार हम लोग कोई भी एक चीज जब करने के लिए निकलते हैं, किसी भी मुकाम को हासिल करने के लिए हम निकलते हैं, तो यार लाइफ में अप्स डाउन किसने नहीं देखे हैं, और जिसने लाइफ में अप्स और डाउन नहीं देखे हैं उसको उस चीज का कीमत नहीं पता है, हुँ? उसको उस चीज की कीमत नहीं पता है। तो याद रखिएगा इसका कई बार हम लोग ऐसा होता है कि कोई पेपर हमारा बिगड़ जाता है, जैसे कि कई बार एसबीआई अगर क्लर्क की बात की जाए तो बहुत सारे स्टूडेंट जिनका मैथमेटिक्स अच्छा नहीं हुआ वो बड़े परेशान थे, सर क्या करें हम, क्या अब रास्ता बचा है, सर सोच रहे बैंकिंग की लाइन छोड़ ही दे। तो ये बात कहीं ना कहीं आज जब मैं किसी से कर रहा था तो ये बात मेरे मन में आई कि ये बड़ा एक अच्छा पॉइंट है। मैंने उसे यही बोला कि बेशक रास्ते बदलो पर लक्ष्य नहीं। रास्ते आपके हो सकता है कि उस पर्टिकुलर मंजिल तक पहुंचने के कई तरीके हैं और उन तरीकों को ढूंढो, ना कि आप उस रास्ते से, उस मंजिल से मुंह फेर लो मेरे भाई। तो चलिए आगे बढ़ा जाए, आज के सेशन को आगे बढ़ाया जाए। हाँ, शिखर 4.0 आज शुरू हो चुका है। आज इंट्रोडक्शन एंड स्ट्रेटेजी क्लास थी, कुछ वहां पर टॉपिक्स के बारे में डिस्कशन किया गया। तो जितने भी लोग अभी तक इस शिखर 4.0 से नहीं जुड़े हैं, क्योंकि आपको पता है कि ये reasoning का एक ऐसा बैच है जहां प्री प्लस मेंस दोनों कवर कराया जाता है और इफेक्टिव स्ट्रेटजी के साथ शुभम मेथड के साथ वहां पर आप सभी को कई मेथड्स आपको देखने को मिलेंगे इस पर्टिकुलर, अ, बैच में। तो आप सभी लोगों से मैं बोलूंगा कि मौका मत चूको मेरे दोस्तों। लाइफ में अपॉर्चुनिटीज कई बार हमको दिखती नहीं है और कई बार दिखती भी हो, दिख कर उसको अनदेखा कर देते हैं। नाइन सिक्सटी रुपीज केवल यहाँ पर है, कोड यूज करना है वाई टू सिक्स वन, इनरोल करा लेना ऐप के थ्रू जाकर के। कल से ताबड़तोड़ शुरू हो जाएगा हमारा यहाँ पर धमाका, मजा आने वाला है। जितने लोग IBPS clerk की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो पेड बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। आज से ये वाला बैच भी शुरू हुआ है। सो भाई इसमें भी इंट्रोडक्शन क्लास थी, कल से ताबड़तोड़ क्लास शुरू होने जा रही है। मेरे भाई मिस मत करिए, और जो मिस करेगा तो भाई साहब क्या ही बोला जाए उसके लिए, है ना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बैंक महापैक की तरफ भी आप जा सकते हैं। जितने लोग यहाँ पर वन ईयर की मेंबरशिप चाहिए adda247 की, जिसमें सारी खूबियां हैं, आप ले सकते हो। किसी भी चीज को परचेस करने में कोड आपके भाई का टू वाई टू सिक्स वन, सबसे मैक्सिमम ज्यादा डिस्काउंट आपको इसी में मिलता है देखने को, ठीक है। तो चलिए एक बार शुरू किया जाए, एक बार यलगार हो। काहे लोग नाराज बैठे हैं, लगता है आज लगता है बाहरी लोग सेशन को देख रहे हैं। चलिए आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे भाई। तो चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं और आज के सेशन को इतना ताबड़तोड़ बनाते हैं कि जितने लोग बाहर से देखने आए हैं इस पर्टिकुलर सेशन को, इस प्रदर्शनी को मेरे भाई, तो उनको यहां पर पता चले कि यहां पर, यहां पर लक्ष्य में, लक्ष्य तक पहुंचने की यहां पर क्या हर दिन कोशिश की जाती है। और सर वो कोशिश हमेशा क्या होती है हमारे यहां पर सफल होती है, जो कंसिस्टेंसी के साथ करी जाती है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। बोल दीजिए एक बार फटाफट, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए एक बार जल्दी से, जल्दी से कमेंट बॉक्स में मेरे भाई एक बार लिख दीजिए फटाफट, एक बार यलगार हो और शुरू करते हैं आज के सेशन को। आज का सेशन आपका rrb po पे बेस्ड रहने वाला है मेरे भाई। मैं आप सभी को बता दूं कि लेवल आपको यहां पर एक अच्छा लेवल देखने को मिल सकता है। इजी टू मॉडरेट मैंने यहां पर रखा हुआ है, इजी टू मॉडरेट मैंने पेपर को रखा हुआ है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज के पर्टिकुलर सेशन को। पहला सेट आपका यहां पर फोर लेटर वर्ड से है मेरे भाई, और आपका समय शुरू होता है आप। कम ऑन एवरीबॉडी, थर्टी सेकंड मिलेगा, थर्टी सेकंड, कम ऑन। चलो बिल्कुल सब तैयार है ताबड़तोड़ तरीके से। हाँ शुभम सर की सेना तैयार है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। एक दस सेकंड का और टाइमर, मैंने कहा था दो टाइमर दूंगा। चलिए गाइस, पहला क्वेश्चन था, टाइमर मैंने यहां पर दे दिया ताकि आप लोग विशेष तरीके से इस क्वेश्चन को, इस पैटर्न को समझें, कितने वहां पर डिजिट, कितने वहां पर लेटर्स गिवन है उसको आप अच्छे से समझें। सो गाइस क्वेश्चन को आप वहां पर जितना तोड़ सकें, जितना कहते हैं ना कि एक ऐसा दांव पेच लगाया जाए कि एक ही बार में चित्त है। सुल्तान, सुल्तान ने क्या किया था, ऐसे दांव लगाए थे जिससे सामने वाला एक बार में चित्त, मेरे भाई मौका ही नहीं देना है। Is that clear? तो कहता how many letters are there between, कहता है how many letters are there between fourth letter of second word from left. तो सेकंड वर्ड फ्रॉम लेफ्ट क्या हुआ, ये हुआ बेटा। इसका फोर्थ लेटर कौन है मेरे भाई, यहां पर एल है, शांतिपूर्वक लिख दीजिए, ठीक है ना। और कह रहा है and first letter of the second word from right. तो सेकंड वर्ड फ्रॉम राइट क्या हो गया, ये हो गया। उसका कौन सा फर्स्ट लेटर, मतलब जे की बात कर रहा है। कहता है बताओ अकॉर्डिंग टू, अकॉर्डिंग टू यहां पर आपका इंग्लिश अल्फाबेट बताइए कितने लेटर्स इनके बीच में हैं। तो मेरे भाई आप बताइए, यहां पर ये जे है मतलब 10 और ये आपका एल है मतलब 11। जे अब यहां पर समझिएगा, सॉरी 12। अब आप समझिएगा कि इनके बीच यहां पर कौन है, केवल 11 ही तो है। इसका मतलब क्या है, 10 11 12, मतलब एक, मतलब आंसर कौन सा, पांचवा। इसका मतलब आंसर कौन सा, पांचवा। काम खत्म मेरे भाई। ट्रिक क्या है, ट्रिक सीख लो। अगर बड़ा डिफरेंस अगर निकालने को आ जाए तो ट्रिक क्या कहती है, दोनों के प्लेस वैल्यू। ये तो छोटा डिफरेंस था, देख के निकाल दिया। अगर आ जाता है और बड़ा, एल से जेड आ जाए तब क्या कीजिएगा, तो सी को ट्रिक क्या होती है कि मिड कैसे निकालते हैं, दोनों का डिफरेंस कर देते हैं। कितना आ गया, 2 आ गया। 12 में से 10 कितना, 2 आ गया। माइनस हमेशा कितना करते हैं, 1 करते हैं। ये ट्रिक होती है। कितना आया, 1 और 1 हमारा यहां पर आंसर। चूंकि ये छोटा था जे के एल, तो तुरंत हमने बता दिया के ही बीच में आएगा मेरे भाई, ठीक है ना। तो चलिए आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा और आपका समय शुरू होता है आप। कम ऑन, आग लगा दो भाई साहब आज के सेशन में। एक दस सेकंड का और, जहां जैसे रिक्वायर्ड वैसा दिया जाएगा। चलिए सो गाइस समझिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है। अब हम इस क्वेश्चन पे बात करते हैं। कह रहा है इफ द फर्स्ट लेटर, बिल्कुल आज देखो rrb po का पैटर्न यहां पर बिल्कुल मैंने दिया है, आज पेपर आपको इजी टू मॉडरेट लेवल का रखा गया है, ठीक है ना। तो कहता है if the first letter is interchange with the third, अगर पहले को अगर थर्ड लेटर से इंटरचेंज किया जाए, करने मत लगना, पहले पूछो चाहिए क्या तुम करो तुम्हें, है ना। How many meaningful words are formed, कितने मीनिंगफुल वर्ड, और जो भी मीनिंगफुल वर्ड बन रहा है उसको यहां पर लिखिए कि सर ये मीनिंगफुल वर्ड यहां पर बन रहा है। तो गाइस यहां पर आप जब करेंगे ऐसा तो ए आर जी बी कोई वर्ड बना नहीं बना, यहां पर एल ई एस एल कोई वर्ड बना नहीं बना सर, यू एल बी ई कोई यहां पर वर्ड बना नहीं सर, सी ए जे के कोई वर्ड बना ना sir, M O R E yes sir. तो आंसर यहां पर क्या हो गया सर, 1, मतलब मोर, मतलब एक वर्ड बन रहा है जब हम यहां पर पहले और तीसरे को आपस में क्या कर रहे हैं, इंटरचेंज कर रहे हैं। तो गाइस आंसर कौन सा बनेगा, पहला वाला। ये जो जोश आप सभी का यहां पर इस कमेंट बॉक्स में देखने को मिल रहा है, यही जोश की जरूरत है आपके एग्जाम को निकालने के लिए मेरे भाई। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर यह रहा और, और, और समय शुरू होता है आप, कम ऑन एवरीबॉडी। बहुत ही सुंदर यार, बहुत ही बढ़िया।
Come on everybody, चलिए एक टाइमर और 10 सेकंड का मैंने शेयर कर दिया सेशन को भैया। चलो फ्री। चलिए बच्चे यहां पर क्वेश्चन को गौर फरमाइएगा और स्वागत करिएगा। इसका मतलब बिल्कुल कहते हैं ना स्वैग से करेंगे सबका स्वागत, तो इसका स्वागत भी स्वैग से करिए मेरे भाई। कह रहा है if all the letters within the word arrange according to English alphabetical series, अगर कहता है दिए गए वर्ड के अंदर अगर बात की जाए यहां पर लेटर्स को, तो आपको अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार यहां पर अरेंज करना है। करने मत लगना, पहले पूछो चाहिए क्या, पहले पूछो चाहिए क्या। तो यहां पर भाई साहब कह रहा है which of the following word ends with a vowel, मतलब कितना कितना नटखट क्वेश्चन है मेरे भाई, है ना। कहता है बताओ कितने ऐसे वर्ड हैं जो वॉवेल से खत्म होते हैं। भाई कोई दिक्कत ना है। अब देखो आपको जब इसमें लगाना है यहां पर क्या अल्फाबेटिकली लगाना है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ए आपका यहां आएगा, बाकी सब आपके कॉन्सोनेंट है। क्या लास्ट में वॉवेल आएगा? बोलो ना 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 ना। यहां पर सबसे पहले ई सबसे छोटा आ जाएगा, क्या लास्ट में कोई वॉवेल दिख रहा है? ना। यहां पर ई सबसे पहले आ जाएगा और सबसे लास्ट में कौन आएगा? यहां पर आप यहां पर एक काम करो, बोलो क्या, एक ट्रिक सुन लो तुम, अब, अब तुम ट्रिक सुन लो, आ गई बड़ी बात, यहां पर ट्रिक सुन लो तुम। कह रहा है कि बताओ कि वर्ड यहां पर ऐसे कितने वर्ड हैं जिनके लास्ट लेटर में क्या है, वॉवेल है मेरे भाई। तो सोचो जब आप इसको अरेंज करोगे असेंडिंग ऑर्डर में, ट्रिक सुन लो, ट्रिक सुन लो, जब आप अरेंज करोगे इसको यहां पर, अ, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, तो सबसे लास्ट में कौन आएगा? सबसे बड़का लेटर आएगा। और सबसे बड़का लेटर यहां पर कौन? बोले आर। बोले ये वॉवेल बा? नहीं सर। बस आप देखो सबसे बड़ा लेटर अगर वॉवेल है तो समझो मतलब वहां पर आंसर है, नहीं है बोलो टाटा और बाय बाय। तो गाइस यहां पर देखो इसमें सबसे बड़ा कौन? एल। क्या वॉवेल है? ना। सबसे बड़ा यू है, इसका मतलब ये लास्ट में आएगा, मतलब वॉवेल से खत्म करेगा। सबसे बड़ा यहां पर के है, क्या वॉवेल है? ना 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 ना। ओ यहां पर सबसे बड़ा है क्या? ना सर, are सबसे बड़ा, दैट्स वाई खत्म। तो आंसर यहां पर क्या है? ब्लू, बेखौफ निगाहें ब्लू। Is that clear? तो blue will be the answer. तो ये ट्रिक थी, हम ट्रिक को वहां पर खोजने में यहां पर काम करेंगे मेरे दोस्त। अब अगली बार सब ये क्वेश्चन आएगा तो उड़ा देंगे आप, ठीक है ना। आगे बढ़ा जाए, अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर, आखिरी प्रश्न ये रहा, आराम से करना, कम ऑन एवरीबॉडी, आराम से, क्या बात है। एक और, क्या बात है, जबरदस्त। आंसर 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 मुझे चाहिए। अच्छा, आशा जी कह रही हैं सर प्लीज मेरे दोस्त का बर्थडे है, अभिषेक नाम है, प्लीज विश हिम। भाई अभिषेक भाई आपको जन्मदिन की अवतरण दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं रेडियो जॉकी शुभम सर के साथ में। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। यहां पर कह रहा है, <laughs> मतलब कहने का यहां पर छोटी-छोटी खुशियां हैं लाइफ में, बहुत इंपॉर्टेंस रखती हैं लाइफ गाइस, है ना, इसको बांटते चलना चाहिए, ठीक है ना। सो गाइस यहां पर कह रहा है इफ द वॉवेल, सुनो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, मैंने कहा पीओ माफिक क्वेश्चन है, तुमको वो चाहिए कि एग्जाम में जो मिलने वाला कि वो चाहिए जिसमें खेल खिलौने, हर तरह का पैटर्न आपको यहां पर इन तेरह दिनों में दिखा दूंगा मैं, और वही पैटर्न आपके एग्जाम में डोलेगा, आगे पीछे डोलेगा, आप खुद कहोगे सर मजा आ गया, ठीक है ना। कहता है इफ द वॉवेल, बहुत प्यार से सुनो इसको, ठीक है ना। If the vowel in each of the given word is change to its next letter, तो वॉवेल को नेक्स्ट लेटर में चेंज करना है, एंड ईच कॉन्सोनेंट उसने कहा है उसको चेंज करना है प्रीवियस में। मैं कहा बहुत बढ़िया, मैं कहा चाहिए क्या तुमको, तो बोल रहा है कि यहां पर then in how many words there are repeated letters, यहां पर काम करना पड़ सकता है दोस्त, ठीक है ना। रिपीटेड लेटर्स आपको जहां दिख जाए वहां आगे तुम बढ़ जाना, मतलब सही करके, ठीक है। सो गाइस यहां पर देखो क्या, अब इसमें देखा जाए तो आपका ये जो, अ, वॉवेल है प्लस वन करना है, बी हो जाएगा, कॉन्सो में माइनस वन करोगे यहां पर कितना ए हो जाएगा, काम खत्म। और जी आर दूर दूर, देखो हमेशा याद रखना कि रिपीट वहां पर हम देख सकते हैं जहां पर अगल बगल ऑल्टरनेटिव कुछ नंबर दिए हो। सपोज करो अगर यहां पर सी होता, सपोज करो अगर सी होता तो बी यहां पर मिल जाता, तो आप ऑल्टरनेटिव जो आसपास है उनको केवल देखो, जी और आर तो बहुत दूर दूर के हैं, कभी भी रिपीट नहीं होंगे, इसका मतलब टाटा बाय बाय, ठीक है ना, समझो। अब ई और एस क्या ऑल्टरनेटिव है? नहीं सर। ई और, ई और एल क्या ऑल्टरनेटिव है? ना सर। लेकिन यहां पर दो जब आपको एल मिल गए हैं तो दोनों क्या कॉन्सोनेंट है, माइनस करोगे तब भी दोनों वही आएगा सेम, इसका मतलब ये सही है, रिपीटेड लेटर्स है यहां पर। यहां देखो बी और किससे कंपेयर करोगे, ई से, तो भाई यहां पर सोचो ई को अगर यहां पर प्लस वन करोगे तो एफ पहुंच जाएगा, बी यहां पर ए मतलब नहीं, और एल और यू दूर दूर तक नहीं मिल रहा है, टाटा बाय बाय कर दो। समझ रहे हो ना मेरा कंसेप्ट क्या बताना चाह रहा हूं यहां पर। अब यहां देखो ए और सी, फिर से देखो आगे वाली बात, ए आपका क्या वॉवेल है, प्लस वन करो बी हो जाएगा, सी आपका कॉन्सोनेंट है, माइनस वन करो बी हो जाएगा, मतलब मिल गए हो। जो ऑल्टरनेट हो ना उन्हें पकड़ो, जो दूर दूर के हो, दूसरे गांव के हो, तीसरे गांव के, उसको छोड़ दो। यहां चलते हैं आर ओ एम ई की तरफ चलते हैं मेरे दोस्तों। यहां पर देखा, देखा जाए तो एम और ओ, तो M is a consonant, minus one करोगे तो यार वहां पर क्या ओ आपका वॉवेल, प्लस वन करोगे तो आगे, और कोई भी यहां पर, कोई भी यहां पर, अब आप इसमें कंपेयर जरूर कर सकते हो ओ और आर में। आर क्या कॉन्सोनेंट है, माइनस वन करोगे क्या हो जाएगा, क्यू हो जाएगा। ओ आपका वॉवेल है मतलब प्लस वन, पी नहीं मिला भाई साहब, और जब नहीं मिला तो टाटा बाय बाय, मतलब कितना दो, केवल S E double L J A C K. तो गाइस यहां पर आंसर कितना आ रहा है, टू आंसर आ रहा है। तो कभी भी किसी भी क्वेश्चन को करने का तरीका अगर हमें आ गया तो हम क्वेश्चन को बेहतर कर सकते हैं रादर देन कि वहां पर टाइम वेस्ट करेंगे। तो आई गाइस यहां पर आपको तरीका शायद पता चल गया हो कि कभी भी जब हम यहां पर रिपीटेड लेटर्स देखेंगे और वॉवेल में प्लस और कॉन्सोनेंट में माइनस हो रहा है तो हम ऑल्टरनेट अगर लेटर मिल रहा है अगल बगल वाले तब तो ट्राई करेंगे। दूर गांव के एक मिल रहा है एल, एक मिल रहा है जेड, कितना प्लस माइनस करो कभी आपका रिपीट होगा ही नहीं मेरे भाई, ठीक है ना। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर आने से पहले मैं पूछना चाहूंगा कि चार प्रश्न थे, चार में से तुम्हारे यहां पर कितने सही रहे मेरे भाई, चार में से कितने सही रहे? जल्दी से एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में आवाज चाहिए आपकी कि कितना सही रहा। अगर सही रहा तो फटाफट एक बार मुझे बता दीजिए सर कितना सही रहा मेरे भाई, ठीक है। आपको यहां पर क्वालिटी कंटेंट देता हूं मैं, मैं हमेशा क्वालिटी कंटेंट देता हूं आपके एग्जाम के एग्जामिनेशन से जो भी रिलेट करता है वो देता हूं। पूरा एनालिसिस करी है पिछले पिछले चार साल की कि क्या-क्या चीजें कहां-कहां पर पूछी गई हैं, उसके बाद यहां पर मैं रखता हूं। Is that clear? तो चलिए आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका सेट जो है इनइक्वालिटीज का है। चलिए गाइस आपका समय शुरू होता है अब। बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग, चलो बहुत बढ़िया, शानदार, बहुत ही जबरदस्त, उम्दा। गाइस रुक जाओ आप, इस इनइक्वालिटी को यहां पर इसके घर भेज देते हैं, ठीक है। जैसे आप बढ़े आगे, ए से आपको एफ की तरफ जाना है, तो भाई ए हमारा यहां है, एफ हमारा यहां है। कॉमन कौन है? ए से बी जाएंगे, बी से एफ तक जाएंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप यहां पर देख पा रहे हैं कि ए से एफ की तरफ गए तो लेसर इक्वल मिल रहा है, लेकिन जब एफ से ए की तरफ आएंगे तो ग्रेटर इक्वल चाहिए ना। तो एफ से ए की तरफ आने के लिए जब आप यहां आओगे तो क्या मिल रहा है? लेसर मिल रहा है। मतलब यहीं से बोल दो टाटा बाय बाय, यहीं से बोल दो टाटा बाय बाय, ज्यादा एंटरटेनमेंट करने की जरूरत ही नहीं है मेरे भाई, ठीक है। अब जी से सी की तरफ चलते हैं दोस्तों, ठीक है। तो जी हमें कहां पर मिल रहा है? यहां मिल रहा है। तो जी से सी जाने के लिए भी क्या करना पड़ेगा दोस्त? यहां पर पहले आपको जंक्शन में जाना पड़ेगा, और जंक्शन हमारा यहां पर दोनों में कौन है? बी जंक्शन है। तो जैसे ही जी से आप बी तक जाओगे, बीच में कौन है? मामा फूफा, मतलब कौन? Opposite sign. अगर अपोजिट साइन वहां पर है तो टाइम टाइम फिस, इसका मतलब यहां पर टाटा बाय बाय। तो सही कोई भी नहीं, मतलब आंसर यहां पर कौन सा? चौथा वाला एकदम सही आंसर बन जाएगा, एकदम सही आंसर बन जाएगा मेरे दोस्तों। आगे बढ़ा जाए, अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर यह रहा, उड़ाइए मेरे भाई, कम ऑन उड़ाओ, मुंह जवानी उड़ाओ, मुंह जवानी। आई होप कि यहां पर यह डन हो गया होगा। सो गाइस कहता है एस से वी जाना है, मैं कहा ठीक है भाई बहुत बढ़िया। तो आप देखो वी यहां पर है और एस हमारा यहां पर है। कॉमन कौन है? एस से पहले टी पे चलते हैं और टी से फिर वी पे जाते हैं। तो एस से टी पे जब गए तो ग्रेटर मिला, इक्वल मिला, और फिर यहां पर टी से आप वी पे गए, फिर से उल्टा ग्रेटर मिल गया। मतलब कहने का कि आपके एस से वी के रास्ते में ग्रेटर मिल रहा है और इक्वल मिल रहा है, दोनों में सही क्या है? ग्रेटर। तो यहां पर क्या हो जाएगा? पहला वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। पहला वाला बिल्कुल क्या हो जाएगा बच्चे? सही हो जाएगा। दूसरा देखिए, डब्ल्यू से के की तरफ चलते हैं। डब्ल्यू हमारा यहां पर दिया हुआ है, तो अब डब्ल्यू से अगर हमको के तक जाना है तो कैसे जाएंगे? तो डब्ल्यू से पहले यू पे जाना होगा और यू से कहां जाएंगे? टी, और टी से कहां जाएंगे? के। तो डब्ल्यू से यू गए तो क्या मिला बेटा? लेसर मिला। यू से टी गए बराबर मिला, और टी से के गए लेसर इक्वल मिला। तीनों में डोमिनेट कौन करता है? लेसर। मतलब यहां पर क्या आपका पहला भी सही, दूसरा भी सही, मतलब पांचवा वाला आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर उड़ाएंगे। करो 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 भैया, बहुत जल्दी हम भी अब बोर्ड से मिलने वाले हैं तुमको। <clears throat> बोर्ड में बिल्कुल पढ़ाया जाएगा, ताबड़तोड़ झूम झूम के पढ़ाया जाएगा। हम्म, चलो एक बार देखो यार, <clears throat> आंसर बिल्कुल ताबड़तोड़ देना, सही देना। आंसर से बहुत उम्मीद है मुझे। कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट इतना तेजी से बहना चाहिए, दिखना चाहिए अगले बंदे को कि यार हमको और मेहनत करने की जरूरत है। दिखना चाहिए दूसरे, आ, दूसरे गोलस जो लोग यहां पर आकर जुड़ता है adda247 में कि रात में भी यहां पर फैकल्टीज पढ़ा रहे हैं। हाँ, कितने लोग तो पढ़ाना सीख गए भाई साहब, मतलब अरे टीचर तो वो थे, मतलब ज्यादा पढ़ाना सीख गए कि यार नहीं सुबह नहीं दोपहर नहीं रात नहीं, जब देखो जब टाइम मिले तब वहां पर हमको पढ़ाने जुट जाना है, क्योंकि मेरे भाई कुछ दिन की मेहनत है, कुछ दिन की मेहनत है। जब किसान भी मेरे भाई जब खेतों में वहां पर बीज लगाता है तो भरी धूप में जब वो कटाई करता है तो वो कहता है कुछ दिन की मेहनत है। Is that clear? कुछ दिन की मेहनत, उसके बाद क्या है? चांदी ही चांदी है मेरे भाई, चांदी ही चांदी है। तो चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। पी से क्यू की तरफ बढ़ा जाए दोस्तों, पी हमारा कहां पर दिख रहा है? ये दिख रहा है। अब मैं कहा भाई क्यू कहां पर दिख रहा है? तो देखो यहां पर और यहां पर दोनों में कॉमन वी क्यू आर ना सर, यहां पर कोई भी कॉमन नहीं। तो क्या करना पड़ेगा दोस्तों, डब, आ, हमको जो पी है, पी से पहले डब्ल्यू जाना पड़ेगा। मैं कहा बहुत बढ़िया, क्या चाहिए? बोला सर ग्रेटर चाहिए। तो भाई साहब तुम पी से डब्ल्यू जाते, डब्ल्यू से आर जाते, फिर आर से यहां पर आते। बोलो क्लियर है? लेकिन जैसे ही तुम पी से डब्ल्यू की तरफ बढ़े तुम्हें क्या मिल गया? लेसर मिल गया। और तुम्हें क्या चाहिए? आपको ग्रेटर चाहिए। That's why पहला वाला खत्म, ठीक है ना। अब क्यू से एक्स की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों क्यू से एक्स की तरफ हमें क्या चाहिए? ग्रेटर इक्वल चाहिए। जब क्यू से एक्स की तरफ ग्रेटर इक्वल चाहिए तो देखा जाए तो कैसे आप यहां से यहां पर जा सकते हैं? तो भाई साहब आपको फिर से बताऊं मैं कि आप डब्ल्यू से प-, क्यू से पहले कहां जाएंगे? आर जाएंगे, फिर आर से कहीं आगे जाते। लेकिन आप यहां देखिए कि जब क्यू से आर की तरफ जैसे ही बढ़े वहां पर क्या है? लेसर इक्वल। तुम्हें चाहिए क्या? Greater equal. क्या हो गया? टाए टाए फिश हो गया, मतलब गलत हो गया, मतलब चौथा वाला बिल्कुल क्या हो जाएगा? शानदार, जानदार, बहुत ही बढ़िया आंसर। Is that clear? तो चलिए आखिरी क्वेश्चन इनइक्वालिटी का आपकी स्क्रीन पर ये रहा। I hope कि ये सब सही करेंगे। कम ऑन एवरीबॉडी, एसी, हाँ आज पढ़ रहा है एसी हमारा भी। चलिए अच्छा कर रहे हैं आप लोग, बेहतर कर रहे हैं। सो गाइज आइए बात करते हैं इस लास्ट क्वेश्चन में जो इनइक्वालिटीज का है। बी हमारा यहां पर गिवन और एल हमारा यहां पर गिवन। मैं कहा भाई साहब कि यहां से यहां जाने का रास्ता कौन है, कौन है घर का विभीषण मेरे भाई? तो मैं कहा भाई साहब यहां पर एल वी टी है और यहां पर टी है विभीषण। सो गाइस हमें बी से आपको एल तक ले चलना है, तो पहले बी से कहां जाना पड़ेगा, टी पे जाना पड़ेगा। क्या हुआ, ग्रेटर इक्वल, और टी से जब आप वी गए तो क्या मिला, इक्वल। तो जब ग्रेटर इक्वल मिला रास्ते में और इक्वल मिला तो सही क्या माना जाता है, ग्रेटर इक्वल सही माना जाता है। तो इस स्टेटमेंट आपका कह रहा है बी से एल के बीच में ग्रेटर या फिर इक्वल, और इस कंक्लूजन को गौर से देखिए कि बी एल से या तो ग्रेटर, बी एल से या तो इक्वल। तो या तो मतलब, या तो का मतलब जानते हो ना सर, सिंपल सी भाषा में यहां पर बोला जाएगा आइदर और। सिंपल सी भाषा में इसको कहा जाएगा आइदर और। मेरे भाई समझना, नेहा आपको शिखर बैच ज्वाइन करने की जरूरत है। जब कंसेप्ट समझोगे तब प्रैक्टिस ताबड़तोड़ करोगे। यहां पर वो लोग जुड़ते हैं जो यहां पर क्या डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करते आ रहे हैं पिछले एक महीने से। एक ही दिन में इन्होंने नहीं सीखा है, इन्होंने भी सीखा है, यहां पर रुक कर सीखा है, तो आप भी सीख सकते हो। दैट इज वाई फिर से बोलूंगा, जब बी से एल की तरफ गए तो आप कैसे गए, बी से टी गए, क्या मिला, ग्रेटर इक्वल। टी से आप वी गए तो क्या मिला आपको यहां पर, चूंकि बी से आपको एल जाना है, बी से टी गए तो ग्रेटर इक्वल मिला, और टी से वी गए तो इक्वल मिला, और वी से एल गए तो क्या मिला, ग्रेटर इक्वल। तो रास्ते में आपके स्टेटमेंट ने बताया कि बी से एल या तो ग्रेटर है या तो इक्वल है। और इस आपका कंक्लूजन क्या बोल रहा है कि जब दोनों आपके यहां पर एलिमेंट सेम हो और दोनों के साइन जब कंबाइन किए जाए तो वही साइन, वही साइन आए जो स्टेटमेंट आपका बी से एल के बारे में बता रहा है। मतलब क्या होता है, आइदर और होता है। कहानी खत्म होती है। सियापति रामचंद्र की जय, आगे बढ़ा जाए। अब मुझे बताओ फटाफट, अभी तक मैंने बिल्कुल भी नहीं बोला, लेकिन अब यहां पर बोलूंगा कि मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है। फटाफट मेरे को बता दीजिए, मेहनत हो रही है आप लोगों के लिए कि नहीं हो रही है? हम्म, हो रही है ना? अगर हो रही है मेरे भाई तो जितने लोग यहां पर जुड़े हुए हैं एक बार फटाफट, अभी तक मैंने नहीं बोला, सेशन को प्लीज शेयर कर दीजिए। जिन जिन ग्रुप्स में जुड़े हो, जिन जिन टेलीग्राम में जुड़े हो, मेरे जुड़े हो, मुझे मैं कर देना मेरे भाई, ठीक है ना, फेसबुक में कर दीजिए। और एक बार फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए, जितने लोग उतना लाइक। बस भाई यही हमारा एक कहना है आपसे, और कोई कहना नहीं है। जितना लोग उतना लाइक। एक बार में जल्दी से कमेंट बॉक्स को बंद करिए फटाफट, जितना लोग उतना लाइक यहां पर बनता है दोस्त, फिर आगे बढ़ा जाएगा एक एनर्जी के साथ, एक शानदार ऊर्जा के साथ। तो चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। अगला सेट है आप सभी का यहां पर ब्यूटीफुल। तो चलिए गाइस बनाइए pair. Come on everybody, all the very best. बस हर्ष पजल आने वाली है, तीन पजल ताबड़तोड़ रखी हुई है आप लोगों की। पहले यहां पर मिसलिनियस करना सीख लो। हाँ एक टाइमर और दूंगा बेटा, क्योंकि यहां पर आपको पेयर निकालना है। राधा कृष्ण आप जो है मन से ढूंढिए, जरूर मिलेगा। शुभम सर adda247, कम ऑन एवरीबॉडी। भाई टाइम सब, दो टाइमर मैंने दिए क्योंकि वर्ड यहां पर बड़ा था। क्वेश्चन यहां पर है पेयर वाला, how many such pairs of letter are there in the given word beautiful. बस लास्ट में ये देख लो कहीं रिस्ट्रिक्शन तो नहीं दिया है कि ओनली बैकवर्ड ओनली फॉरवर्ड, ऐसे कुछ शब्दों का अगर चयन किया गया हो तो वहां पर रिस्ट्रिक्शन लगता है तो हमारा आंसर वहां गलत होता है। तो चलिए गाइस, उम्मीद करूंगा कि इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोगों का सही होगा। और इस आंसर के बाद यहाँ पर मुझे लगता है हम कितने लोग हैं, करीबन 2000 लोग हैं, और इस क्वेश्चन के बाद हम यहाँ पर करीबन 2200 लोग हो जाएंगे और लाइक करीबन 2000 तो हो जाएंगे, ठीक है ना। चलो देखते हैं। ब्यूटीफुल की बात अगर करी जाए, है ना, तो आप क्या करते हैं, प्लेस वैल्यू लिखते हैं। तो बी का वैल्यू कितना 2, ई का कितना 5, तुरंत बिल्कुल ये वर्ड नहीं उतारना है, उनकी प्लेस वैल्यू उतारना है। यू का 21, टी का यहां पर बेटा कितना 20, आई का 9, एफ का 6, यू का 21, एल का 12। अब आपको बनाने हैं यहां पर क्या पेयर। पेयर कैसे बनते हैं मेरे भाई समझिएगा। यहां पर आप देखते हैं कि पेयर तो 20 से 21 एक पेयर तो यही दिख गया, और, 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 और क्या दिख रहा है यहां पर, हम्म, दो के दो से देखते हैं 3 4 5 6 7 8 9 10, कुछ नहीं मिला। 5 के बाद 6 7 8 9 10 11 12, तो 5 से एक और मिला 12, तो 9 से भी क्या बना दो यहां पर 12। I hope समझ पा रहे होंगे। 1 की बात की जाए तो 2 3 4 5 6 7 कुछ नहीं, इधर जाएं 1 के बाद 2 3 कुछ नहीं, 21 सबसे बड़ा नंबर है, जो सबसे बड़ा नंबर होता है उससे बात नहीं करने का मेरे भाई, भड़क जाता है वो, ठीक है ना। और 9 की बात की जाए क्योंकि 20 से 21 मिल ही गया, आगे जाने का मतलब नहीं है, उधर 20 से 21 दिख नहीं रहा है बगल में। 9 की बात की जाए तो यहां पर देखो 10 11 12 13 14 कुछ नहीं, इधर चलते हैं 10 11 12, तो ये मिल ही गया हमको, यहाँ पर हमने रख ही दिया यहाँ पर, है ना। और फिर करते हैं बात 6 की, यहाँ पर 6 के बाद यहाँ पर 7 8 9 10 11 कुछ नहीं, उधर मतलब ही नहीं है। 21 सबसे बड़ा है, मतलब ही नहीं है। 12 के बाद 13 14 15 16 17 18, मतलब 4, 4 पेयर बनेंगे मेरे भाई। कितना पेयर बनेगा? 4 पेयर यहां पर बनेगा मेरे दोस्तों। और जितने लोग का आंसर यहां पर 4 है, भाई साहब तुम्हारी तो चांदी चांदी है। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर आता हुआ, बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग के हैं, फंसने की पूरी आशंका है, बचने की भी पूरी आशंका है। Come on everybody, mix question है, इजी टू मॉडरेट। आपका समय शुरू होता है इस क्वेश्चन के लिए अब। कम ऑन, जो जहां से जुड़ता जाए क्वेश्चन सॉल्व करता जाए। कम ऑन, चलो बच्चे यहां पर कह रहे हैं एम्प्लॉय का कोड क्या हो जाएगा। So guys if we just talking about the code of employee here, so employee यहां पर गिवन है, एम्प्लॉय यहां पर गिवन है। मैं कहा जब दोनों में ही एम्प्लॉय गिवन है तो जो कोड होगा वो भी दोनों में ही गिवन होगा। मैं कहा कौन सा कोड है भाई, यहाँ पर एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखो एम्प्लॉय भी कॉमन है और एक बात और मैंने देखी यहाँ पर दा भी कॉमन है। अब क्या कीजिएगा, तो हमने कहा दो कोड यहाँ पर कॉमन होंगे और मुझे दा यहां पर भी दिख रहा है। तो मैंने कहा पहले वो दो कोड कॉमन निकालो, कौन से दो कोड कॉमन है। तो देखा यहाँ पर कॉमन जो हाई एच आई और यहाँ पर low, high low, is that clear. अब चलते हैं ऊपर, तो यहां पर हाई या लो में जो भी दिख जाए वो दा का होगा। तो देखो यहां पर हाई दिख रहा है, हाई हो गया दा का, और एल ओ किसका हो गया हमारे यहां पर एम्प्लॉय का। That's our third विकल्प बिल्कुल अद्भुत है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा मेरे भाई, और आपका समय शुरू होता है अब। बहुत ही शानदार करेंगे, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार यार, जितना, हाँ बहुत बढ़िया, शानदार। तो let's see guys कितने लोग यहां पर इस वर्क का आंसर दे पाएंगे। हे वर्क देवता, तो यहां पर देखो वर्क हमको दिख रहा है, कर्म ही पूजा, ऐसा ध्यान रखिएगा। वर्क यहां भी दिया हुआ है। अब हमने कहा दोनों में क्या कॉमन, केवल वर्क है। हमने कहा आओ चेक करते हैं। हमने कहा सर यहां पर ऑफ भी कॉमन है। जब ऑफ भी कॉमन है मतलब दो एक कोड कॉमन मिलेंगे, क्योंकि ऑफ कहीं और नहीं दिख रहा है, वर्क कहीं और नहीं दिख रहा है, that's why answer तो आइदर में आने वाला है। लेकिन देखो कौन सा है, आइए चेक करते हैं। दोनों में यहाँ पर कौन सा के एस कॉमन है, दोनों में यहाँ पर कौन सा कॉमन है मेरे भाई, यहाँ पर बी टी कॉमन है। तो के एस बी टी, के एस यहाँ, बी टी यहाँ। आंसर कौन सा, के एस और बी टी, मतलब चौथा आपका आंसर एकदम सही हो जाएगा डंके की चोट में मेरे भाई। क्लियर है? आगे बढ़ा जाए, अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर उड़ेगा। अच्छा क्वेश्चन है, आराम से करेंगे, कम ऑन। बहुत बढ़िया, अच्छा कर रहे हैं आप सभी लोग, बहुत अच्छा, शानदार। तो चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। कह रहा है codes, C E N E stands for. दोस्त यहां पर आप कह रहा है सी ई और एन ई, ओके। तो यहां पर देखो सी ई हमको यहां दिख रहा है, सी ई हमको यहां दिख रहा है, सी ई हमको यहां दिख रहा है। इसका मतलब पहले में, दूसरे में, चौथे में अगर सी ई कॉमन है, एक वर्ड भी कॉमन जरूर होगा तीनों में, इसमें, इसमें और इसमें। कौन सा वर्ड कॉमन है? तो मैंने कहा भाई नोटिस, नोटिस, नोटिस कॉमन दिख रहा है। सो गाइस यहां पर मैंने नोटिस लिख लिया कि इसका तो नोटिस हो गया। अब चलते हैं एन ई की तरफ।
एन ई अगर देखा जाए तो मेरे को यहाँ पर दिख रहा है, और एन ई कहीं दिख रहा है ना सर, और एनी कहीं नहीं दिख रहा है। सो गाइस यहाँ पर वर्ड भी केवल यही दिखेगा, कहीं और नहीं दिखेगा। तो नोटिस जहाँ नहीं हो उनको नोटिस दे दीजिए कि निकल लो तुम लोग, हाँ निकल लो बेटा। अब एनी यहाँ पर इसमें से ही तो होगा, हम्म? नोटिस तो देखो हो नहीं सकता क्योंकि वो यहाँ पर किसी और का है, tata bye bye. T O two अगर देखा जाए तो टू यहाँ पर कहीं और नहीं दिख रहा, हो सकता है। द कहीं और दिख रहा है, हाँ सर नहीं हो सकता। एम्प्लॉय यहाँ नहीं हो सकता, मतलब notice two would be the answer, मतलब फर्स्ट वन लहराता हुआ एक नंबर आंसर बन जाएगा। तो गाइस यहाँ पर हमने इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर भी निकाल लिया। अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग का, और आपका समय शुरू होता है महोदय आप। चलिए दिन भर बैठे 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 ना, मतलब क्या ही बोले, मजा सा आ जाता है। रिगार्ड, तो चलो मेरे भाई रिगार्ड का कोड कमेंट बॉक्स में बौछार हो जानी चाहिए, बनता है कि नहीं बनता है बॉस? हाँ बौछार तो बहुत सारी चीजों को होनी चाहिए, लेकिन ना जाने तुम लोग काहे रूठे रहते हो। हाँ एनीवेज आगे बढ़ते हैं। मेरा कर्तव्य है आप सभी तक चीजों को प्रोवाइड कराना, कंटेंट को प्रोवाइड कराना बेहतर तरीके से। I am doing यार, है ना, विद ईमानदारी। आप भी ईमानदारी से काम करते रहिए, पढ़ते रहिए बस, ठीक है। रिगार्ड की बात की जाए तो रिगार्ड कहाँ है बच्चा? रिगार्ड हमको यहाँ पर दिख रहा है, और हमने कहा रिगार्ड कहीं और है, नहीं सर। जब रिगार्ड कहीं और नहीं तो कोड भी इसका कहीं और नहीं, तो हमने कहा चलो आइए एक बार टेस्टिंग करते हैं। तो सीई देखो यहाँ पर है, नहीं हो सकता। के एस यहाँ है, नहीं हो सकता। बी टी यहाँ है, नहीं हो सकता। मैं कहा भाई गी मतलब यहाँ पर क्या G I would be the answer, मतलब फर्स्ट वाला बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चार प्रश्न यहाँ पर सब्स्टिट्यूशनल कोडिंग के होगा, फटाफट मुझे लिख दीजिए कितना आपका सही है। अगला प्रश्न मैं करने से पहले उम्मीद करूँगा कि यहाँ पर एक बार जल्दी से लाइक की संख्या बढ़ा दी जाए और मेरे भाई अपने स्कोर को बता दिया जाए। अगला प्रश्न बढ़ने से पहले बता दूँ, अभी भी मौका है जितने लोगों का कंसेप्ट वीक है, जो IBPS क्लर्क को अगर टारगेट मान के चल रहे हैं तो गाइस मैं बता दूँ, और आप सभी लोग, मैं कहता हूं यहां पर जितने भी लोग हैं, एक बार इस बैच को जरूर ज्वाइन करिए, क्योंकि ये बैच आपको आपके Reasoning के रियल कंसेप्ट से इंट्रोड्यूस कराता है। ऐसे ऐसे अमेजिंग क्वेश्चंस की बात होती है, हम्म? ऐसे ऐसे कंसेप्ट्स की बात होती है कि आप वहाँ पर खुद ही कहते हो सर चीजें बहुत क्लियर हो रही हैं। पजल सिटिंग यूँ ही उड़ जाता है सर, देखते देखते हँसी मजाक पजल सिटिंग खत्म हो जाता है। मैं फिर से कह रहा हूँ कि आज पहली क्लास थी, केवल इंट्रोडक्शन स्ट्रेटजी हुई है, तो आप बिल्कुल जुड़ जाओ मेरे भाई। वाई टू सिक्स वन कोड का यूज जरूर करें मेरे भाई, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, कल मिलते हैं क्लास में। हाँ चलिए अगला प्रश्न है, बहुत अच्छा है, सोच समझ करना, हलवा क्वेश्चन है, आपका समय शुरू होता है। आप हलवा क्वेश्चन मैंने पहले बोल दिया, अब तुम देख लो, दो टाइमर दूँगा, आराम से करो। हलवा बोल रहा हूँ मतलब हलवा है। हाँ मेंस के लिए भी शिखर बैच श्रुति बिल्कुल। सिलोगिज्म आप आओ, मजा आ जाएगा।
एक टाइमर और। <laughs> एक दल्ला आ गया। <laughs> बेचारा क्या करेगा। एनीवेज अब मैं बताता हूं इस क्वेश्चन का क्या लेवल है। लिख देता हूं यहां पर, अभी लिख देता हूं घटिया, लिख देता हूं यहां पर घटिया लेवल है, कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में। कभी-कभी कहते हैं ना, हाथी को देख के यूं ही लोग डर जाते हैं, बेचारा कुछ करता ही नहीं है, हाँ? कुछ करता ही नहीं है। तो चलो भाई यहां पर आपको हम सिखाते हैं इस क्वेश्चन की दरअसल सच्चाई क्या थी। बस मैं केवल यहां लिख लेता हूं सिक्स, बड़े बड़े स्टूडेंट अच्छों से सिक्स सेवन फोर, तुम खुद कहोगे अरे यार सर कुछ था ही नहीं इसमें, थ्री फोर फाइव टू। क्वेश्चन कहता है यहां पर कि if two is subtracted from each odd digit, समझना which is divisible by three, point समझना, ऑड डिजिट जो आपकी थ्री से डिविजिबल हो, जो कि थ्री से क्या हो, डिविजिबल हो, समझना, उसमें क्या करना है मेरे भाई, दो सब्ट्रैक्ट करना है। क्या करना है, सब्ट्रैक्ट। अब कहता है सुनो, अब यहां पर कहता है एंड थ्री इज एडेड, और सुनो three is added to each even digit which is divisible by four. तो इवन जो कि डिविजिबल बाई फोर हो उसमें क्या करना है, प्लस थ्री करना है। अब सुनना कितना घटिया क्वेश्चन था। मैंने क्या किया, मैं कह रहे भाई इसको पकड़ा सबसे पहले ऑड वाले को, मैं क्या करना क्या है तो सुन लो। कहता है which of the following digit is repeated four times in new number so obtained. सुनो यहां पर अगर देखा जाए तो क्वेश्चन आपका बिल्कुल घुटने तक देगा। अरे तीन से डिविजिबल जो भी आपका ऑड नंबर होगा वो कौन है, नौ है और तीन है। काम खत्म मेरे भाई, इज दैट क्लियर मेरे भाई, काम खत्म हो गया ना। अब यहां पर कोई दिख रहा है तीन से डिविजिबल, सर ये दिख रहा है, लेकिन ये क्या है हमारा इवन है। इज दैट क्लियर। अब क्या करेंगे यहां पे, माइनस टू करना है, तो भाई सात कर दिया और यहां पर वन कर दिया। अब चलिए इवन पे चलते हैं, और इवन जो चार से डिविजिबल है, तो क्या ये चार से डिविजिबल है ना। अब इसको पकड़ो चार से डिविजिबल है, इसको पकड़ो चार से डिविजिबल है, क्या करना है, प्लस थ्री करना है। तो चार तीन कितना सात हो गया, चार तीन कितना सात, और यहां पर भी सात और यहां पर भी सात। तो देखो चार बार कौन रिपीट हो रहा है, सात, इसका मतलब आंसर कौन है, सात। अब सुनो मेरी बात गंभीरता से, अब सुनो मेरी बात गंभीरता से, क्वेश्चन को सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं था, क्वेश्चन को सॉल्व करने का जरूरत नहीं था। मैं फिर से बोलूंगा, मैं बोलता था, मैं बोलूंगा, बोलो क्यों जरूरत नहीं था सर क्वेश्चन सॉल्व करने का। भाई इस क्वेश्चन के नाम पे एक लाइक तो बनता है, जितने लोगों ने अभी तक नहीं किया मैं उनकी बात यहां पर कर रहा हूं, क्योंकि मैं जो बताने जा रहा हूं मजा आ जाएगा। कुछ है ही नहीं यार, यूं ही हम लोगों को गुमराह कर रहा है। भाई एक बात सुनना, कहता है कौन सा, which of the following digit is repeated four times in new number. एक बात बताना कितने हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ है, समझते चलना बात को, ठीक है ना। अच्छा एक बात बताओ, जैसे मैंने यहां पर इसको रखा था चार को लिया, सॉरी जैसे मैंने यहां पर नौ को लिया, जैसे मैंने यहां पर तीन को लिया, जैसे मैंने यहां पर इन दोनों को लिया, इससे क्या रिजल्ट निकला, सेवन, और इससे वन निकला। अब जब मैंने कंपेयर किया, मैं कहा बाकी तो यहां पर चार से डिविजिबल हो ही नहीं रहे, यहां पर ना दो हो रहा है ना छह हो रहा है, ये तो वैसे रखे रहेंगे। मैं कहा कि भाई साहब यहां पर आपका कोई एक ही तो होगा ना जो आपका चार बार आएगा। तो बस मैंने यहां पर केवल इसको करके देखा और देखा वन किसी और से आ ही नहीं रहा था। तो मैं कहा भाई साहब तो यहां पर इसका मतलब क्या होगा, एक ही ऐसा नंबर है जो यहां पर दिख रहा है, बाकी कहीं भी और डबल नंबर तो हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि जब मैंने इसको निकाला सात, इसको निकाला एक और ये आपका दो, इसका मतलब मैंने कहा कोई एक नंबर हो सकता है। और कोई एक नंबर कौन है? मेरा सात। मेरा सात कौन है? मेरा सात, मेरे साथ यहां पर कौन है आपका? ये काम खत्म, कहानी खत्म, मजा आया। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर, सिलोगिज्म, not a सिलोलिज्म, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर। कुछ नहीं था क्वेश्चन में, उड़ा दो उड़ा दो। हाँ, नन ऑफ these अगर होता तब रुकना पड़ता। ऑल द वेरी बेस्ट। चलो देखते हैं कितने लोग ताबड़तोड़ बैटिंग कर पाते हैं। प्यास बहुत लग रहा है आज, पानी पी लेता हूं फिर शुरू करता हूं बताना। सुनो, सिलोगिज्म के क्वेश्चंस को यार अगर गलती करते हो तो ये अपराध माना जाता है, ठीक है ना। सो गाइस यहां पर लिख रहा है सम पोटैटो आर टोमेटो। अब क्या करें, सब क्वेश्चन में जितने भी एलिमेंट है कहां से लेके आए समझ में नहीं आता है। सम पोटैटो आर टोमेटो, आज सब्जी लेने गए हमने यही बना दिया, ठीक है ना। सो गाइस अब कहता है ऑल टोमेटो आर गिफ्ट, कह रहा है पूरा टोमेटो गिफ्ट है। अब कहता है नो गिफ्ट इज चीप, कहता है कोई भी गिफ्ट यहां पर क्या नहीं है, यहां पर चीप नहीं है। पहला, some cheap are not potato, कह रहा कुछ चीप का पार्ट पोटैटो नहीं है। सर बिल्कुल सही है, क्योंकि चीप का रिलेशन गिफ्ट से, गिफ्ट के किसी भी एलिमेंट से नहीं है और किसी में यह भी तो आता है। Is that clear? All photo can never be cheap, कह रहा पूरा पोटैटो, कह रहा है all potato can never be cheap, पूरा पोटैटो कभी भी चीप नहीं हो सकता। और ये वाली बात बिल्कुल सही है, क्यों? क्योंकि पोटैटो का जो पार्ट गिफ्ट में आ गया, अब ये वाला पार्ट कभी भी चीप में नहीं जाएगा, मतलब ये बात भी बिल्कुल सही है। दोनों बड़े शरीफ है, मतलब पहला भी सही और दूसरा भी सही, पहला भी सही और दूसरा भी सही। I hope कि ये बात समझ में आ गए होंगे। अब कुछ लोग, हाँ, अब कुछ लोग यहाँ पे इसको आंसर क्या कर रहे हैं, दूसरा आंसर कर रहे हैं। बहुत आ गए हो क्या? दूसरा आंसर क्या कर रहे हो केवल? यहां पर कह रहा है some cheap are not tomato, कह रहा है कुछ चीप का पार्ट टोमेटो नहीं है। अरे बाबू समझो ये सारे, यहां पर जब कह रहा है कि कोई भी गिफ्ट का पार्ट चीप का पार्ट नहीं है और कोई भी गिफ्ट के पार्ट में भैया बाबू भैया ये टोमेटो भी तो आ गया, इसका मतलब यहां पर यही तो हुआ कि कुछ चीप का पार्ट टोमेटो का पार्ट नहीं है। हाँ बिल्कुल सही है, नेगेटिव जितना बोलो सब कुछ सही बोलो, बाकी बिहारी लाल कीजिए। आगे बढ़ा जाए मेरे भाई, आगे बढ़ते। क्या कर रहे हो तुम लोग यार, मतलब प-, परीक्षा यही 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 कंसेप्ट को, यही कंसेप्ट को सही करने के लिए मैं आप सभी के सामने शिखर को बोल रहा हूं, रिकमेंड कर रहा हूं। शिखर में सिलॉक का ऐसा पोस्टमार्टम किया जाता है, जितने लोग शिखर से यहां पर जुड़े एक बार बता सकते हैं, जितना मेरे भाई यहाँ पर लोग जुड़ा हुआ है शिखर से बता सकता है कि शिखर बैच में सिलॉगिज्म का ऐसा पोस्टमार्टम किया जाता है, सिलॉगिज्म खुद कहता है भैया माफ कर दो अब नहीं आएँगे। Is that clear? तो that's why इसलिए शिखर आपका एक जरूरी है गाइस, ठीक है ना। कम ऑन एवरीबॉडी, चलिए उड़ाएँगे। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, कुछ हम बोर आ गए का? अरे यार हम ही बोर आ गए यार, हाँ? हम ही बोर आ गए। चलो कोई बात नहीं, तुम खुश हो लो बेटा, खुश हो लो, हाँ हाँ खुश हो लो। <laughs> खुश हो लो तुम। हमको लगा कि यहाँ पर ये टोमेटो है भाई, हमने कहा यार लगता है इतने सारे लोग तो गलत नहीं बोल सकता। हाँ सुनो कोई बात नहीं, हम केवल इस, इसको लेकर के हम यहाँ पर सही बोले, और ये तो सही होगा, लेकिन इसको लेकर के some cheap are not potato, कि कह रहा कुछ चीप का पार्ट यहाँ पर पोटैटो में नहीं है, ये आपका कांड से रॉन्ग होगा। <laughs> यहाँ पर, यहाँ पर हम बोरी आ गए, हम मानते अपोलोजाइज, अपोलोजाइज हम बोल रहे हैं भाई, ठीक है ना। हाँ हाँ <laughs> ठीक है भाई, दूसरा सही है, क्योंकि हम इसको बार बार ये समझ रहे हैं इस पोटैटो की जगह टोमेटो टोमेटो टोमेटो। आज टोमेटो की चटनी खाई ना, इसलिए टोमेटो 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 ज्यादा याद है हमको, ठीक है ना। खुश हो गया तुम लोग बेटा, हाँ खुश हो गया तुम लोग। <laughs> चलो कोई बात नहीं भाई, अहम अहम अहम, बढ़े आगे। चलिए अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर। कम ऑन एवरीबॉडी, अब कोई मौका नहीं छोड़ते हो तुम लोग बेटा, हाँ? <laughs> चलो इसका बताओ। कोई बात नहीं शुभम, कीप इट अप, कोई बात नहीं। <laughs> सही है यार। मनप्रीत तुम अब ये वाला क्वेश्चन करो, है ना। चलो भाई यहाँ पर कह रहे हैं <clears throat> ऑल ग्लासेस आर लेंसेज, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑल ग्लास यहाँ पर क्या हो जाएगा, लेंस हो जाएगा। Only a few lens are crisal, कह रहा है केवल कुछ ही लेंस का पार्ट यहाँ पर क्या क्रिजाल है, राइट। और फिर यहाँ पर ओनली फ्यू लगा, ऐसे लगा दीजिए। Only a few glasses are sunglasses, कह रहा है केवल कुछ ही ग्लासेस का पार्ट यहाँ पर सन ग्लासेस है, ठीक है। पहला, all sunglasses can be lenses, can का मतलब क्या होता है बच्चों, पॉसिबिलिटी। तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी कब सही होती है, जब सन ग्लासेस और लेंस के बीच रिलेशन क्या होता है, अननोन होता है। तो देखिए सन ग्लासेस हमारा ये है और लेंसेज हमारा ये है, लेकिन इनके बीच रिलेशन क्या है, आप अगर गौर फरमाए तो यहाँ पर कहा गया था only a few sunglasses are glasses are sun glasses, कि केवल कुछ ही ग्लासेस का पार्ट सन ग्लासेस का पार्ट है। लेकिन यहां पर जो कहा गया है वो यह कहा गया है some all sun glasses can be lenses. तो ये जो आपका ग्लासेस का सन ग्लासेस रिलेशन है ओनली फ्यू का, लेकिन सनग्लासेस तो यहां पर आ सकता है ना लेंस में, कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइज यहां पर पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी आपकी, सही हो जाएगी। पहली पॉसिबिलिटी क्या हो गई यहां पर, सही हो गई। अब कह रहा है सम क्रिजाल बीइंग ग्लासेस, कह रहा है कुछ क्रिजाल का पार्ट यहां पर ग्लासेस हैं, इसकी संभावना है। तो बिल्कुल हम कह सकते हैं कि सर ये और ये दोनों क्या है, अननोन है, और अननोन की पॉसिबिलिटी क्या होती है, सही होती है। तो आंसर कौन सा, पांचवा वाला बिल्कुल सही है। कौन सा, पांचवा वाला बिल्कुल सही है। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर, candy cake, come on everybody, उड़ाएंगे, पजल पे चलेंगे सीधे। इसके बाद हम लोग लाइफ वाइक ठोकते रहो तुम लोग बेटा थोड़ा, हाँ चलिए चलिए गाइस, यहां पर कह रहा है only a few candies are cake, कह रहा है केवल कुछ ही कैंडी यहां पर केक का पार्ट है, ठीक है, ये हो गया डन। आप कह रहा है ऑल केक आर चोकोलावा, हाँ ऑल केक आर यहां पर क्या, चोकोलावा, ठीक है। नो कैंडीज आर मफिन, कह रहा कोई भी कैंडीज का पार्ट यहां पर क्या नहीं है, मफिन का पार्ट नहीं है, ठीक है। गाइस अब पहला कहता है some cakes are not muffin, बहुत प्यार से चलते हैं। Some cake are not muffin, कह रहा कुछ केक का पार्ट जो कैंडी में है और कैंडी का कोई भी रिलेशन यहाँ पर मफिन से नहीं है, तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि केक का वो पार्ट जो कैंडी में है, ये वाला पार्ट मफिन नहीं होगा, बिल्कुल क्या है, सही है, ठीक है। आप कह रहा all muffin can be cake, कह रहा है यहाँ पर क्या, all muffin can be cake, ये वाला जो पार्ट है हमारा, ये आपका चूंकि केक के घर से कुछ लोग ऐसे हैं जो मफिन के यहाँ नहीं जाते हैं, लेकिन बच्चे यहाँ पर मफिन के यहाँ के लोग केक के यहाँ वालों के लिए अननोन है, आ भी सकते हैं नहीं भी आ सकते, कुछ पता नहीं है। यहाँ पर कैन लगा हुआ है, पॉसिबिलिटी में क्या होता है, अननोन के लिए क्या होता है, सही होता है। तो गाइस आपका पहला भी सही, दूसरा भी सही। एक क्वेश्चन और यहाँ पर सिलॉक का लास्ट क्वेश्चन, फिर हम चलेंगे पजल की ओर। कम ऑन एवरीबॉडी, शेयर किया जाए एक बार अपनों के बीच मेरे भाई।
चलिए तो दोस्त यहाँ पर डिस्कशन करते हैं ओनली पॉकेट इज टेक्स्ट। कटप्पा वाला क्वेश्चन आ चुका है, कह रहा है यहाँ पर क्या ओनली टेक्स्ट आर यहाँ पर पॉकेट, यहाँ पर क्या हो गया ओनली टेक्स्ट। कभी भी ध्यान रखिए ओनली पॉकेट इज टेक्स्ट कहा है तो कन्वर्ट किसमें होता है, ऑल टेक्स्ट आर पॉकेट में। तो दोस्तों ऑल टेक्स्ट आर पॉकेट यहां पर ये हो गया, डन। अब कहता है सम पॉकेट इज बॉटल, कह रहा कुछ पॉकेट का पार्ट यहां पर क्या है, बॉटल है, ओके। अब कहता है यहां पर क्या, नीचे से देख लेते हैं, शायद नीचे दिखा होगा, नो बॉटल, कोई बोतल डिमांड नहीं है, नो बॉटल डिमांड, कोई भी बॉटल यहां पर, आई होप कि आपने यहां से निकाल लिया होगा, कोई बॉटल यहां पर क्या नहीं है, डिमांड नहीं है, ठीक है। पहला नो डिमांड इज टेक्स्ट, कह रहा कोई भी डिमांड यहां पर क्या नहीं है, टेक्स्ट नहीं है। अब चूंकि टेक्स्ट क्या था, ओनली केस का एलिमेंट था, और ओनली केस का जो सेकंड एलिमेंट होता है वो केवल और केवल पॉकेट का दीवाना होता है, मतलब वो किसी और से इन्वॉल्व नहीं हो सकता। तो कह रहा नो डिमांड इज टेक्स्ट बिल्कुल क्या है, सही है। Some pocket are not demand, कह रहा पॉकेट का कुछ पार्ट डिमांड में नहीं है, हाँ ये वाली बात भी बिल्कुल सही है। दो तरीके से सही हो रही है, पहली बात तो पॉकेट का ये वाला पार्ट जो है डिमांड नहीं है, दूसरी बात ये वाला पार्ट जो है ये भी डिमांड नहीं, क्योंकि ये ओनली केस का एलिमेंट है, दैट्स वाई पांचवा। तो आज पांचवा ऑप्शन काफी देखने को हम लोग को मिला है दोस्तों, जी हाँ और ना मिला है ना। तो चलो आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपका एक लाइक डायरेक्शन डिस्टेंस का है, हुँ? उससे पहले हम चलते हैं यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं पजल्स पे, ठीक है ना। इससे पहले हम सॉल्व कर लेते हैं पजल्स को। तो कम ऑन एवरीबॉडी, आइए पजल पे हम लोग यहाँ पर अब दो दो हाथ हो जाए। कम ऑन एवरीबॉडी, करेंगे all the very best. Come on everybody, हो जाए पजल की शुरुआत। चलिए डन करेंगे। छुप तो नहीं रहा है? नहीं। अपने बता जरूर दीजिएगा क्रम क्या रहा वहां पे, ठीक है ना, सीक्वेंस क्या रहा वो जरूर बताइएगा। That's a very important thing, okay. करो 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 बदमाश लोगों, फटाफट करो। हाँ गोलू कुमार तुम कायर हो रहे हो, कितने दिल टूट गए तुम्हारे, लिख रहा है दिल और रो रहा है। हाँ <clears throat> बेटा ऐसा क्वेश्चन नहीं होता है, इसका बस केवल आपको डायग्राम बना के रखना होता है, और जिसका डायग्राम हो जाए फटाफट दे दीजिए, जिसका भी डायग्राम हो जाए फटाफट हमको बना के दे दीजिए, काम ही खत्म मेरे भाई। तुम लोग बेटा ये पजल सेटिंग के नाम से जो भागते हो ना, हाँ हाँ समझ लो। चलो भाई शुरू करते हैं, यहाँ पर डिस्कशन का पार्ट बनाते हैं इस क्वेश्चन को। लेट्स सी गाइस, यहाँ पर कह रहा है क्या कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल of the same year each of them was born on two different dates. ठीक है, मतलब मंथ और डेट वाला क्वेश्चन यहाँ पर अवेलेबल है। तो चलिए जनवरी में कौन कौन सा है यहाँ पर डेट, लाइक नाइन और सिक्सटीन, तो यहाँ पर नाइन सिक्सटीन हो गया। और कौन है साथ में यहाँ पर, फरवरी है। ठीक है भाई, फरवरी को पकड़ लेते हैं, नाइन एंड सिक्सटीन हो गया। और क्या है भैया यहाँ पर, मार्च, और क्या है मार्च, क्या है नाइन और सिक्सटीन। और मेरे भाई यहाँ पर क्या है अप्रैल, तो अप्रैल में क्या ले लेते हैं हम लोग, <clears throat> नाइन और सिक्सटीन। जस्ट वेट, मुझे शायद हटना पड़ेगा, वेट, हम्म, चलिए कोई नहीं, बढ़ते हैं आगे हम लोग यहाँ पे। तो आगे जब हम लोग यहाँ पर बढ़े तो हमने यहाँ पर ये देखा कि, आ, जो यहाँ पर की लाइन है, सबसे पहले we have to focus on that मेरे भाई। जो की लाइन है सबसे पहले किस पे, उस पे फोकस करना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले मैं देख रहा हूँ यहाँ पर लिखा हुआ है we was born in month having least number of days, जिसका बनता जाए वहाँ पर देता जाए सोल्यूशन आपका जो भी सीक्वेंस आया बेटा। ठीक है, we was born in month having least number, मतलब ये फरवरी की बात कर रहा है। ठीक है ना, अब यहाँ पर वी को हम कहाँ कहाँ रख सकते हैं, दो पॉइंट पर रख सकते हैं, एक यहाँ पर रख सकते हैं, दूसरे हम वी को यहां रख सकते हैं। Three person were born between V and U, ऊपर तो नहीं ना जाएगा, एक दो तीन यू हमारा यहां जरूर आएगा, एक दो तीन यू हमारा जरूर यहां पर आएगा, क्योंकि ऊपर वन टू थ्री पॉसिबल नहीं है। अब कहता है S was born before V, S V के पहले है, तो भाई यहां भी एस हो सकता है और यहां भी एस हो सकता है, यहां तीन जगह हो सकता है, but not in the same month, लेकिन सेम मंथ पे नहीं है, मतलब वी के रिस्पेक्ट में यहां एस नहीं, यहां या फिर यहां पर हो सकता है। ठीक है, अब कह रहा है five person were born between Q and R, पांच व्यक्ति क्यू और आर के बीच में बैठे हुए हैं। तो अब यहां पर क्यू और आर कहां होगा, उसने कहा है who was born after Q, मतलब आर क्यू के बाद। अब अगर हम यहां पर रखें भी तो कहां कहां अरेंज कर सकते हैं वो तो हम देखेंगे। यहां पर पहले रख लेते हैं पांच लोग क्यू और आर के बीच में, वन टू थ्री फोर फाइव, और फिर यहां पर कहा गया है T was born before W, T W के पहले, and both of them were born on the same date. अब ये पॉइंट हमको यहां से मिलता है गाइज। अब हम यहां पर किसको पिक करें, हम यहां पर इस क्यू और आर को पिक अगर करते हैं, अगर हम यहां पर पिक करते हैं, थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं यहां पर कि एस तुम यहां पर आ जाओ, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं।
अगर Q को हम यहाँ रख के देखते हैं और जिसको हमने माना है ऐसे लिख लेते हैं, Q और R की वजह पाँच, तो एक दो तीन चार पाँच, तो R यहाँ पर आ तो सकता है ना, जी हाँ आ सकता है। मैंने कहा अगर मान लीजिए सपोज करिए Q को मैं यहां रखता तो वन टू थ्री फोर फाइव, क्या यहां पर R आ पाता? नहीं, इसका मतलब ये सही रखा हुआ है, S पर रिक्वायरमेंट बिल्कुल सही रखा हुआ है। इसमें आ जाइए, S को भी यहां रख देंगे अगर, तो one two three four five R हमारा यहां पर आ जाएगा। इसका मतलब यहां पर क्या, Q को हम यहां पर रखें तभी सही रहेगा, हम्म, और S हमारा यहां पर। इज दैट क्लियर मेरे भाई? अब चलते हैं आगे। यहां पर कहा गया है ये वाली बात कि T was born before W, T W के पहले है, and both of them were born on the same month. कह रहा है दोनों सेम मंथ में, तो सेम मंथ क्या बचा बेटा, यहां पर बचा T, यहां पर बचा W, यहां पर बचा T और यहां पर बचा W। सो गाइस यहां पर आप क्या कह रहा है P के बारे में, P बचा है तो P को हम यहां रख देते हैं, हे P तुम यहां आ जाओ। P was not born on even number date, P even number date पे नहीं और ये 16 पे, मतलब गलत, ये वाला हमारा सही। तो यहां पर आपका P even date पे नहीं है, P was not born on even number date, that's why answer जो हमारा बनेगा वो क्या बनेगा, Q S T बनेगा बेटा, Q S P V T W R U, ठीक है। कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रहा है, एक बार चेक कर लेते हैं यार, कुछ एक बार चेक कर लेते हैं यार। <clears throat> V was born in month having least number of days, done done done, ठीक है, ओके। ओहो एक मिस्टेक हो गई, मैं बताता हूं, एक मिस्टेक हो गई, सेम डेट बोला था और हमने क्या रख दिया, यहां पर रख दिया, ये मिस्टेक हुई है। समझ गए, समझ गए, हम समझ गए। उसने बोला है यहाँ पे, हम समझ गए, T was born before W and both them born on same date, हम मंथ समझ गए थे, कोई बात नहीं, अब क्लियर हो जाएगा। तो यहां पर हम लिख लेते हैं क्या कि T को यहां, W को यहां, क्लियर है बात नहीं। यहां पर T was born before W, यहां पर कहां लिख सकते हैं, T को यहां, W को यहां। अब बाकी है P, तो P को यहां रख लेते हैं, P को यहां रख लेते हैं। अब उसने कहा है कि P was born not born on even number date, P even number date पे नहीं है, P हमारा आपका ऑड में हो जाएगा, मतलब ये वाला हमारा सही है, S Q V T। ये वाला पॉइंट जो था ना काफी अच्छा पॉइंट था, जहां पर सेम डेट लिखा है, यहां पर हमने सेम मंथ उसको समझ लिया, वहीं पर कंफ्यूजन शुरू हो गया, ये वाला क्या हो गया, गलत हो गया, ये वाला हमारा क्या हो गया, सही हो गया। आई होप कि आप सभी का भी ये वाला आंसर सही होगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने के साथ ही यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अच्छा क्वेश्चन है, उड़ाएं फटाफट उड़ाएं मेरे भाई, जल्दी से उड़ाएंगे इस क्वेश्चन को। इसको छोड़ते हैं, एक क्वेश्चन और प्यारा सा है मेरा, आज मैं लेकर के आया हूं यार आप सभी लोगों के लिए। पहले इसको पकड़ते हैं, बड़ा मजा आने वाला है, बड़ा मजा आने वाला है। चलो ऑल द वेरी बेस्ट।
करेंगे फटाफट। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैं फिर से बोल रहा हूं। तीन ब्लॉक्स बना लीजिएगा, कुछ इस तरीके से मैं हिंट कर देता हूं आप सभी लोगों को, ऐसा तुम लोग कुछ बना लेना। मतलब यहाँ पर मैं आपको हिंट कर रहा हूँ, जैसे कार यहाँ लिख लेना, ठीक है, तो कार में यहाँ मारुति लिख लेना, यहाँ पर आप होंडा लिख लेना, यहाँ पर आप टाटा। अब इंफॉर्मेशन यहाँ ऐसे ऐसे लिख लेना, ऐसे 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 करके बना लेना, ठीक है, बन जाएगा। प्रज्ञा कोरी, क्वेश्चन का आंसर बता बेटा, क्या होगा जल्दी से जल्दी बताओ आंसर क्या होगा क्वेश्चन का। हम्म नहीं, हम किसी के कमेंट में कोई टाइम नहीं लगाते हैं, ये जो भी होता है टेक्निकल एक ग्लिचेस हैं, ठीक है ना, और हम क्यों चाहेंगे किसी के उसमें टाइम लगाएं यार, हम तो चाहते हैं सब आओ। पूजा शर्मा पहले देख लिया बेटा, तो आप, आप इस क्वेश्चन पे दिमाग लगाओ, वो देख लिया हमने, सेम डेट सेम मंथ नहीं है। चलिए गाइस बढ़ते हैं आगे यहाँ पे। अब इस क्वेश्चन को समझना, ठीक है, वेट अ वाइल गाइस, इसको हम पहले जस्ट वेट, चलो चलो इस क्वेश्चन को समझना, I hope बिल्कुल आप कर पाएंगे, ठीक है। देखो भाई इस क्वेश्चन में है क्या समझना। इस क्वेश्चन में यहां पर सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि आप लोग यहां पर जैसे कि उसने कहा है ना कि यहां पर मारुति, होंडा और यहां पर क्या टाटा, ठीक है, तो आप यहां पर ऐसा बना लीजिए, कैसा, जैसे कि कार की बात अगर करी गई है ऐसा ले लेते हैं, यहां पर क्या हो जाएगा, मारुति को ले लेते हैं यहाँ पे मारुति, ठीक है ना, यहां पर ले लेते हैं क्या होंडा, और यहां पर ले लेते हैं क्या टाटा, ठीक है। चलो अब यहाँ पर हमको कलर भी दिखाना है कार के साथ साथ, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग चलते हैं, जल्दी से आइए गाइस। यहाँ पर आ, सबसे पहले हम लोग चलते हैं यहाँ पर जो उसने इंपॉर्टेंट लाइंस कही है, की लाइंस कही है। पहला पॉइंट ये पकड़ो, at least two percent travel in each car, दो से कम नहीं होंगे। सात लोग हैं, इसका मतलब दो दो चार तीन सात, एक कार है जिसमें तीन होंगे, जिसमें दो दो होंगे, ठीक है ना, दो कार में। कह रहा है क्यू, <clears throat> सबसे पहला पॉइंट यहां पर क्या कह रहा है, Q travel in Tata only, तो ये निश्चित इंफॉर्मेशन दी गई है, तो कह रहे हैं पकड़ लो भाई सब इसको। Q travel in Tata only with the one who likes red, Q केवल उस व्यक्ति के साथ जर्नी करता है जो रेड कलर पसंद करता है, इसका मतलब टाटा में केवल दो ही लोग हैं। चलो बहुत अच्छा पॉइंट मिला हमको। प्रोजेक्शन बनेगा तो बगल में बनाएंगे, ठीक है, प्रोजेक्शन बगल में बनाएंगे। आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्तों, <clears throat> आगे बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट हमारा यहाँ पर है, कहा गया है नेक्स्ट पॉइंट आर, ठीक है, Q does not like black और व्हाइट। अब क्यू को ना यहाँ पर ब्लैक पसंद है ना ही यहाँ पर व्हाइट पसंद है, तो मैंने लिख दिया क्यू के लिए यहाँ पर व्हाइट और ब्लैक पसंद नहीं है, अलग से इंफॉर्मेशन। चलो अब कहता है R likes green and travel with the one who likes yellow. अब कह रहा है आर को ग्रीन पसंद है and travel with the some the one who like yellow. अब एक पॉइंट को समझना, अब यहां पर क्यू के साथ तो यहां पर नहीं आएगा क्योंकि आर को ग्रीन पसंद है, तो यहां पर आर तो आ नहीं सकता। इसका मतलब आर जो येलो के साथ जर्नी कर रहा है या तो फिर मारुति में करेगा या तो फिर होंडा में करेगा। तो हमने क्या किया, एक में ये मान लिया कि आर हमारा <clears throat> क्या है, who likes green, यहां पर ग्रीन हो गया, and travel with the one who likes yellow, तो येलो को कहां कर दिया हमने, यहां। एक बार हमने ये मान लिया। अब दूसरे में हमने यहां पर यह मान लिया कि आ, एक दूसरी रेप्लिका ली और यहां पर हमने क्यू को तो वैसे रख दिया और जो आर है वो मैंने होंडा में भी रख दिया। पॉसिबल है ना, बिल्कुल पॉसिबल है। और यहां पर क्या हो गया, यहां पर येलो हो गया। बोलो हाँ या ना। चलो अब बच्चे जब आगे बढ़े तो लिखा हुआ है अगला पॉइंट जो हमारा यहां पर दिया हुआ है that is what guys, यहां पर कह रहा है <clears throat> S does not travel in Tata और विद are. सुनो ये पॉइंट मिला हमको, एस टाटा में नहीं है और आर के साथ नहीं है, तो एस कहां आ जाएगा, होंडा में आ जाएगा। अब इसमें एस हमारा टाटा में नहीं है, आर में नहीं, एस कहां, यहां आ जाएगा। इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी, मैंने पहले रख ली यहां पर। अब कह रहा है कि P and V travel in same car but none of them likes yellow और व्हाइट। सुनो पॉइंट सुनो भाई साहब, यहां तो दो ही लोग रहेंगे, क्लियर है। कहता है P and V travel in same car, तो यहां पर तो आएंगे नहीं पी वी, हाँ, लेकिन उसने कहा है कि but none of them likes yellow और व्हाइट कार, इसका मतलब यहां पर आपका वो आने वाला नहीं है, ठीक है ना, यहां पर वो आने वाला नहीं है पी और वी की बात, क्योंकि भाई अगर पी और वी सेम में आएंगे तो एक को तो येलो लाइक करना पड़ेगा, दोनों में से कोई नहीं करता, मतलब नहीं। तो यहां पर होंडा वाले सेगमेंट में यहां पर क्या आ गया आपका पी और वी आ गया। तो हम क्या करेंगे यहां पर कि पी को यहां पर हम रख देंगे, साथ ही साथ यहां पर किसे रख देंगे होंडा वाले सेगमेंट में, इसको हम थोड़ा ऐसा कर देते हैं, वी को भी यहां पर रख देते हैं, ठीक है ना, वी को भी हम यहां पर रख देते हैं, ठीक है। इसमें देखो यहां पर आपका पी और वी नहीं आएगा, तो पी कहां पर आएगा, यहां पर आएगा, वी कहां पर आ गया, इसी में आ गया, ठीक है। अब चलो यहां पर खत्म होने वाला है क्वेश्चन। कह रहे हैं यहां पर अगली बात, यहां पर आपका कौन बाकी रह गया, एक ही कोई बाकी रह गया, एक यहां बाकी रह गया और एक यहां बाकी रह गया। आगे बढ़ते हैं तो लिखा हुआ है गाइस क्या कि <clears throat> P does not like black. अब पी को ब्लैक पसंद नहीं है, चलो ये बात की बात है कि पी को यहां पर क्या पसंद नहीं है, ब्लैक पसंद नहीं है। अब कह रहा है T does not like red, अब टी को रेड पसंद नहीं है, तो यहां टी तो आएगा नहीं, तो टी कहां आएगा, यहां आएगा। टी को रेड तो पसंद नहीं है, कहां पर आएगा टी हमारा, यहां पर आएगा। क्लियर हो गई बात, सारे एलिमेंट आ गए। अब एक ही बाकी रह गया, कौन बाकी रह गया मेरे भाई यहां पर, उसको हम लोग यहां पर रख देंगे, आर टी एस पी और क्यू और यू केवल बाकी, यू को यहां रख दो, ठीक है, रख दिया यू को। अब चलो कलर की बात कर लेते हैं। अब यहां पर कह रहा है the one who likes white does not travel in Maruti, जो व्हाइट लाइक करता है वो मारुति में नहीं है मेरे भाई। तो यहां पर समझना कि व्हाइट जो अब होगा किरी से गिरी हालत में, समझना पॉइंट को, क्योंकि क्यू के लिए उसने क्या बोल दिया है, ना व्हाइट पसंद है ना ब्लैक। तो जब व्हाइट हमारा यहां भी नहीं आएगा, व्हाइट हमारा मारुति में नहीं आएगा, तो इसकी तो यहां पर लंका लग गई, काम खत्म हो गया। यहां पर देखो, यहां पर व्हाइट क्यू में नहीं है, तो व्हाइट जो हमारा यहां पर आ जाएगा वो कहां पर, यहां कहीं पर आ जाएगा। क्यू को क्या पसंद नहीं है यहां पर, क्यू को हमारा व्हाइट पसंद नहीं है और यहां पर ब्लैक पसंद नहीं है, ठीक है। चलो अब गाइस आगे बढ़ते हैं, तो यहां पर उसने क्या कहा हुआ है, T does not like red. अब टी को क्या पसंद नहीं है, रेड, तो भाई यहां पर ये वाला हमारा सेगमेंट सही है। अब यहां पर केवल कलर की बात रह गई, कलर केवल हमको यहां पर अरेंज करना है। चलो भाई यहां पर कलर अरेंज करते हैं। सबसे पहले एक पॉइंट दिया गया था, ब्लू वाला पॉइंट दिया गया था, एक पॉइंट यहां पर दिया गया था ब्लू वाला, ब्लू कहां दिख रहा है, ये U does not travel with the one who likes blue, U उसके साथ नहीं जो ब्लू, तो ब्लू यहां पर नहीं आएगा, इसका मतलब ब्लू हमारा कहां पर आ गया, इस वाले में ब्लू आ जाएगा, ठीक है ना। ब्लू कहां पर आ जाएगा, इस वाले में ब्लू हमारा यहां पर आ जाएगा, ओके। और देख लेते हैं और कौन सा रह रहा है, Q does not like black और ब्लैक और वाइट, क्यू को ब्लैक और वाइट पसंद नहीं है, क्यू को ब्लैक और वाइट पसंद नहीं है, और ब्लू हमारा यहां पर आ गया, इसका मतलब यहां पर क्या बन गया, जो बचा colour that is pink, that is pink यहां पर आ गया। चलो बहुत बढ़िया। अब पी को ब्लैक पसंद नहीं है, इज that clear, P को ब्लैक पसंद नहीं है और एक का और निकला है बस। T does not like red, U does not like travel with the one who likes blue, okay done. The one who likes white does not travel in Maruti, white वाला यहाँ पर आ जाएगा, तो यहाँ पर white वाला अगर आएगा तो इसमें white भी यहाँ पर रख लेते हैं, ठीक है। चलो ओके, P को ब्लैक पसंद नहीं है, white या ब्लू हो सकता है, कोई पॉइंट मिस हो रहा है यार, एक बार देख लेते हैं। Q travel in Tata only with the one who likes red, ठीक है, हो गया। Q does not like black, Q does not like black और white, Q को black white पसंद नहीं है। R likes green बोला गया है and travel with the one who likes yellow. P and V travel in the same car but none of them like yellow और white. Exactly यहाँ पर कह रहा है क्या कि Q, uh, P and V travel in same car, P और V same car में है, एंड uh, कह रहा है यहाँ पर क्या, <clears throat> But none of them likes yellow और व्हाइट, मतलब कि यहाँ पर पी और वी को व्हाइट नहीं, तो व्हाइट हमारा यहाँ पर आ गया, काम खत्म। और पी के लिए यहाँ पर क्या बोला है कि पी को यहाँ पर क्या ब्लैक पसंद नहीं है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमारा जो वी है दैट विल बी ब्लैक, क्या हो जाएगा, दैट विल बी यहाँ पर ब्लैक हो जाएगा, ये हमारा ब्लैक हो गया है ना। और यहाँ पर फिर क्या बाकी रह गया, पी के लिए हम कह सकते हैं यहाँ पर ब्लू बाकी रह गया, ब्लू हमारा यहाँ गया भाई साहब, ये बन गया हमारा कंप्लीट क्वेश्चन, ठीक है, ये बन गया कंप्लीट क्वेश्चन। तो ये आपका क्वेश्चन थोड़ा सा उलझाऊ था, हो गया, कोई बात नहीं। अब यहाँ पर आप सभी लोगों को क्या करना है, कोई बात नहीं, कभी-कभी ऐसे क्वेश्चंस मिल जाते हैं, मजा भी आता है करने में, ठीक है। आपको अब ये वाला क्वेश्चन होमवर्क में कर लेना, कौन सा, ये वाला, हम्म, ये वाला, मैं हट जाता हूँ मिनट के लिए, चलो ठीक है, ये वाला कर लेना मेरे भाई, ठीक है, ये वाला आप लोग कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलो भाई, बाकी यहाँ पर आज के लिए इतना ही। बाकी, अ, आप सभी लोग जितने भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं रोजाना जुड़े भाई, और इस बैच में इनरोल करा लीजिए अपने आप को, ठीक है, वाई टू सिक्स वन कोड का यूज़ करके कुछ भी लेना हो मैक्सिमम डिस्काउंट। चलो भाई सिद्धार्थ सर क्लास पे जाओ, गुस्सा कर रहे होंगे वो लोग यार, है ना, आज ज़्यादा हो गया, जल्दी, अ, मतलब काफ़ी हो गया। लाइक करके जाएं जितने भी लोग यहाँ पर जुड़े हुए सेशन को। Bye bye, take care, God bless you all.